जाता कहाँ है वो मैं अभी थोड़ी देर में खोल दूंगा आपके सामने, मैं आपको बताता हूँ। शनिचर के संबंध में कुछ शब्द हैं जो दोहावली के हैं उन्नीस सौ बावन के, इसको समझिएगा। साथ साथी, देखिए कुछ विषयों पे आज तक मैंने कोई चर्चा नहीं सुनी है, इसलिए ये शब्द बोल रहा हूं। साथ साथी या पाप दृष्टि। पाप कौन है आप लोग सभी जानते हैं, राहु और केतु, पाप। और जब मैं पापी बोलता हूं तो राहु केतु और शनिचर तीनों हो जाते हैं, यानी कि शनिचर मिल गया। अब देखेंगे इस पोस्टर को सबसे पहले, जो मैंने सबसे पहले बोला राहु, देखिए पहले राहु, लेकिन राहु के बाद शनिचर है, दरमियान में लिखा है, लेकिन आपको इस पोस्टर के एक अलग से चीज दिखा रहा हूं। ये देखिए राहु पहले है, केतु बीच में, फिर शनिचर है, फिर भी शनिचर खराब है। इस बात को समझिए। यहाँ पे राहु केतु पहले और केतु भी फिर भी पहले ही है, और शनिचर बाद में जब भी खराब है। ये देखिए कंटिन्यू खराब चल रहा है। मैं अपनी बात को सिद्ध करने के लिए बोल रहा हूँ। अब यहाँ पे राहु पहले और फिर बीच में केतु और फिर बाद में भी शनिचर या केतु हो तब भी खराब ही है। अरे भाई नीचे देखिए, राहु अब शनिचर के साथ है, इसको समझिए। मैं यहाँ साथ के साथ निशान भी लगाता लगाता चलता हूं, इसको समझिएगा। ये देखिए राहु पहले, दोनों कंडीशन, यहां भी राहु पहले, यहां भी राहु पहले, यहां भी राहु पहले। राहु पहले होगा तभी तो शनिचर पे दृष्टि जाएगी ना, कहीं कंडीशन ही नहीं बची है शनिचर की कि शनिचर का लोहा तांबा बन जाएगा। इसलिए 591 पेज जो 1952 के हैं उनको कभी भी तवज्जो मत दीजिए। लास्ट का पैराग्राफ है वो गलत है, और गलती इंसानों से ही होती है। मैंने ये नहीं कहा कि पंडित जी ने वो एडिट लिखे हैं, बीच में एडिटिंग करने वाला अलग था, प्रिंटर अलग था, और उसके बाद कई कई एडिशन आए। इस बात को समझिए, ये बात यहां से भी सिद्ध हो रही है। दूसरी बात, ये खराब कंटिन्यू, यहां से भी खराब, यहां से भी खराब, ये भी इस चीज को साबित करती है खराब। ये देखिए खराब, इस खराबी का भी असर है, वो खानों के अनुसार बदलता है। लेकिन अब जो मैं कहना चाह रहा हूं इसको समझ गया। साथ साथी या पाप दृष्टि, पापी शनि खुद होता हो। साथ साथी या पाप दृष्टि शनि खुद, पापी शनि खुद होता हो। पॉइंट समझिएगा। राहु के साथ केतु के साथ, साथ साथी या पाप दृष्टि। साथ कैसे हुआ? राहु केतु मुश्तरका, शनि केतु मुश्तरका, यानी कि एक साथ, है ना। चलो भाई साथी हो गया, साथ एक साथ मुश्तरका हालात में बैठ गए। लेकिन मेरे भाई ये बताइए, आज तक आपने सुना साथ और साथी, साथ शनिचर के घर में कोई ग्रह बैठेगा तो साथी ग्रह कहला जाएगा। शनिचर के घर, ये आप सभी को मालूम है, प्रोफेशनल हैं सभी, दस और ग्यारह, और दस तो कंप्लीट है, यानी कि जन्म कुंडली के घर दस और ग्यारह में हम लोग राहु ग्यारह आ जाता है तो बृहस्पति नहीं होगा, राहु दस आ जाता है तो शनि जैसा होगा वैसा राहु दस का असर देगा, ऐसी बातें करते हैं ना। लेकिन यहाँ ये शब्द तो कुछ और बयान कर रहा है। पॉइंट समझिए, इसने तो बोल दिया साथ साथी या पाप दृष्टि, पापी शनि खुद होता है, यहाँ तो शनि पापी हो जाएगा। और पापी का मतलब शनिचर के क्वालिटी में कमी हो जाना है, शनिचर के सुखों में कमी हो जाना है, इस बात को भी ध्यान कर लीजिए। और एक सूत्र है कि शनिचर के एजेंट है राहु केतु। तो कुंडली में देखें जब किसी की में शनिचर के घर दस ग्यारह में, और जिसमें दस में तो बहुत बड़ा इफेक्ट आएगा, दस की तो कंप्लीट मलकियत है, ग्यारहवां तो फिर भी धर्म अदालत है, गुरुद्वारा है, लेकिन दस में वो किसी का इंटरफेयर नहीं है। तो शनि पे भी इनका असर जाता है। साथ साथी या पाप दृष्टि, शनि पापी खुद होता हो। अब अगले शब्द देखिए, लिखत केतु बुध राहु जैसी फैसला धर्म से करता हो। ये धर्म अदालत से संबंधित हो गया, क्योंकि धर्म से लिखत केतु बुध राहु जैसी फैसला धर्म से करता हो। आप लोग जानते हैं कि शनि वो टीचर है जो अपने स्टूडेंट को मार मार के, पीट पीट के, इसको दूसरे शब्दों में बोलूं, सोने को तपाए बिना उसमें निखार नहीं आता। शनि का यही काम है।
इसको समझिए, ये शनि की क्वालिटी है। वो धर्म अदालत यानी कि बृहस्पति का हाथ उठा के, खाना नंबर ग्यारह बृहस्पति के द्वारा बनाई गई धर्म अदालत है, और जिसमें जज है शनिचर, और वहां पे दो वकील हैं, राहु केतु। और राहु केतु की जो दलीलें हैं, जो लिखत है, जो लिखत है, जो लिखत पढ़त है भैया, वो बुध के अंडर में आता है। अब मैंने क्या शब्द बोला? लिखत केतु बुध राहु जैसी फैसला धर्म से करता है। यानी कि जन्म कुंडली में राहु अच्छा होगा तो राहु जो आपके खिलाफ, जातक के खिलाफ जिसकी कुंडली हम देखेंगे उसके खिलाफ जो बहस कर रहा है, आर्गुमेंट हो रही है कोर्ट में, शनि जज की कुर्सी पे बैठा है, नीचे दो वकील खड़े हैं, एक राहु है एक केतु है। राहु जातक के खिलाफ बोल रहा है और केतु जातक को बचाने का काम कर रहा है, और शनि ने माता की कसम खा के अदालत में कि मैं धर्म करूंगा और बृहस्पति की कसम खा के कि मैं न्याय करूंगा, इस हालात में है। पॉइंट समझने की कोशिश करिए। अब जब भी बहस होगी तो लिखत पढ़त होगी, इसलिए बुध को ये अधिकार और राहु और केतु को अधिकार, यानी कि जितना राहु बुरा हो जाएगा उतनी आपके खिलाफ शनि के पास दलीलें जाएंगी। बुरा मत मानिए, अगर केतु भी मंदा हो तो दलीलें अच्छी कौन करेगा आपके लिए? इस शब्द को समझिए। इस एक लाइन में बहुत कुछ निकलता है, इस एक लाइन पे कई घंटे बोला जा सकता है, इस बात को समझिएगा। इसीलिए ये शब्द दोहराया कि लिखत केतु बुध राहु जैसा फैसला धर्म से कौन करेगा? शनिचर। यानी कि आपकी जन्म कुंडली में शनिचर, राहु और बुध कैसे हैं, उस अनुसार आपके जीवन में शनि अपना असर देगा। सबसे पहले जरूरी चीज है, यानी कि शनि को देखने से पहले राहु केतु बुध को देखने की आदत बनाइए। इस बात को समझिए, आदत बनानी पड़ेगी, वैसे मजा नहीं आएगा। एक और शब्द है, उल्टा मगर जब बैठा टेवे अजैदा खूनी बनता हो। उल्टा, उल्टा मगर जब बैठा टेवे अजयदा, शनि जब मंदा हो जाए, समझ रहे हैं बात को, तो भैया दिक्कत आएगी। अजयदा अजगर, अजयदा अजगर सांप, बुराई। बुध राहु केतु को देखे बिना किसी को लेते हैं। अब हम ये जो चार्ट ही है इसी पे बात करेंगे। इसको जो ये खराबी से संबंधित सारी चर्च, ये सारा खराब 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 लिखा है, और नीचे देखेंगे ये पेज नंबर 591 है, सॉरी 586। इस चार्ट को देखिएगा, गौर करिएगा। ये सारी कंडीशन खराब है, बाकी इसके अलावा जो कंडीशन होगी वो अच्छी होगी। एक्चुअली शनिचर बैठा हो जिस घर में, इन हालात में शनि जिस घर में बैठा होगा उस घर से संबंधित मंदा असर देगा। जैसे कि मैं यहाँ पे उदाहरण दे देता हूं, राहु बैठा है 4 में, शनि बैठ गया 7 में, केतु फिर 10 में आ गया। अब शनि 7 में बैठा है, इस पहली कंडीशन से ही समझ लीजिएगा। शनि का जाति स्वभाव जो मंदा हो रहा है उसका मतलब सिर्फ शनि का मंदा असर नहीं है। खाना नंबर 7 में बैठा है शनि, क्या हो के जाति स्वभाव से मंदा खराब, 7 में घर से संबंधित वस्तु यानी आसिया पे, साथ में घर से संबंधित सुख, व्यापार, डेली सोर्स ऑफ इनकम, साझेदारी, पति पत्नी के रिश्ते, इस तरीके से अटैक करेगा। ये जो 6 कंडीशन है, इन 6 कंडीशन को, इसीलिए मैं पेज नंबर बार बार बोल रहा हूं आपके सामने, 586 पार्ट 1 1952। इन ग्रह कंडीशन में अगर शनिचर बैठा है जिस घर में, उस घर से संबंधित बुरा असर मिलेगा। शनि तो है ही पापी, उसका तो बुरा है ही, लेकिन यहाँ पे दूसरा असर कहाँ गया, उस घर पे जिस घर में शनि बैठा हुआ है, लेकिन खाना नंबर दो और खाना नंबर दस में अगर शनि बैठा है तो वहाँ पे मंदा असर नहीं आएगा। खाना नंबर दस में शनि खुद अपनी गद्दी का मालिक है, उसमें किसी भी दूसरे ग्रह की इन्वॉल्वमेंट नहीं है, ग्यारहवें में है, दस में नहीं है। और दूसरा धर्म स्थान है, वहाँ तो मैंने पहले ही बोला दुश्मन भी नहीं लड़ते, हर एक की औकात नहीं है कि खाना नंबर दो पे आसानी से कोई बुरा असर दे सके, धर्म स्थान। अमूमन हम जो ये चार्ट डाला है, इस हालात में हम लोगों की एक आदत है, क्या बोलते हैं कि भैया शनिचर मंदा है। इस आदत को बदल दीजिए कि शनिचर का जाति स्वभाव मंदा है, ये मत बोलिए। शनिचर का जाति स्वभाव मंदा बाद में बोलिए, पहले ये बोलिए कि इस खाना नंबर से संबंधित सुख हमारे नष्ट हो गए, जहाँ इस ग्रह कंडीशन में शनिचर बैठा होगा। खाना नंबर दो और दस को हटा दीजिए। दो और दस में शनिचर बैठा होगा तो उस घर पे असर नहीं होगा, सिर्फ शनि का जो असर होगा सो होगा। लेकिन दो और दस के अलावा आठ बारह में से दो दस बचेंगे, दस घरों में कहीं भी शनिचर होगा इन ग्रह कंडीशन में, जब राहु पहले, शनिचर बीच में, केतु बाद में। मैं ये पूरी बोलूँगा नहीं क्योंकि किताब आपके सामने, और आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले लें इसका। फाइव एटी सिक्स, हाँ, शनिचर अलग मंदा और वो घर मंदा, इस तरीके से ये बहुत ज्यादा बुराई के हालात उस घर पे होते हैं। आज तक मैंने ये शब्द किसी से सुने नहीं है कि उस घर पे भी इतने मंदे हालात आते हैं। एक और बात, जब शनिचर ज्यादा ज्यादा मंदा होता जाए, थोड़े बहुत मंदे में नहीं, शनिचर जितना ज्यादा मंदा होता जाएगा, व्यक्ति में काली वस्तुओं का आकर्षण बढ़ जाएगा। अगर वो टेलीविजन खरीद रहा है तो काला खरीदेगा, पैंट शर्ट जोड़ा खरीद रहा है काला खरीदेगा, लैपटॉप खरीद रहा है काला खरीदेगा, मोबाइल खरीदने जाएगा काला, उसको शौक काले का मतलब कुदरती रूप से उसको आएगा। और ये समझ लेना, जब कोई व्यक्ति काले रंग के प्रति ज्यादा आकर्षित हो जाए तो बुराई होगी। अब मैं एक और यहाँ पे बात बोल देता हूँ, जब भी हम कोई शनि की चीज मंदिर में रखवाते हैं, धर्म स्थान में, तो आप ध्यान करिए, ध्यान रखा जाता है काली वस्तु ना रखी जाए। काली वस्तु शनिचर मंदा की पहचान होती है। मंदिर में बादाम शनिचर के रखे जाते हैं, वो काले नहीं है।
उड़द मंदिर में देने का रिवाज नहीं है। बाकी आजकल कहाँ क्या ये शनिदेव के नाम से हो रहा है, उस सबको छोड़िए, हमारे ज्योतिष सूत्रों में नहीं है, इस बात को ध्यान करिए। काली वस्तु मंदे असर की होगी, शनि मंदा है इसलिए, और शनि मंदा है तो वो बुराई कैसे देगा जब काली वस्तु से उस व्यक्ति का प्रेम बढ़ जाएगा, मोहब्बत हो जाएगी, जो मंदा असर देगी। इस बात को ध्यान करिए। मंगल बुध मुश्तरका यानी कि एक साथ, मसनूई यानी बनावटी शनि, शुक्र बृहस्पति मुश्तरका मसनूई यानी कि बनावटी शनि। अब यहाँ पे दो चीजें हैं, मंगल बुध जब मिलेंगे तो जो शनिचर बन रहा है वो होगा राहु के स्वभाव का। अब किताब में अगर आप देखेंगे तो वहां लिखा है मंदा, लेकिन अगर राहु मंदा डिस्कनेक्ट, हाँ हाँ, बीच
अब आइए सर, अभी आइए।
सर आपकी आवाज नहीं आ रही।
में ओके ओके ओके, शायद डिस्कनेक्ट हो गया, ओके ओके
अब आ गई है सर। आपकी आ रही है सर अब आवाज, पहले नहीं आ रही।
ओके ओके, इस बात को समझिए, वो थोड़ा नेट की दिक्कत हो जाती है कभी कभी। मंगल बुध मिल गए तो हमारे बहुत से विद्वान मित्र कह देते हैं कि शनि मंदा, क्योंकि इसमें कहा गया है राहु के स्वभाव का शनि हो गया, लेकिन राहु का स्वभाव भी देख लो मेरे भाई। वैसे ही बृहस्पति केतु मिल गए तो बृहस्पति केतु में बोला जाता है कि शनिचर अब केतु के स्वभाव का हो जाएगा। यहाँ परमानेंट केतु को नेक बोल दिया गया है या हम लोगों ने समझ लिया, और राहु को परमानेंट बेकार समझ लिया है। ऐसे मत समझिए, उस ग्रह को भी परखिए, राहु और केतु को, जब मंगल बुध हो और बृहस्पति शुक्र एक साथ हो, कि ये ग्रह किस हालात का है, केतु कितना अच्छा है या राहु कितना मंदा है, क्योंकि उन्हें उसी के अनुसार असर देना है। इसलिए भेड़ चाल से थोड़ा बाहर निकलिए। शनि की एक खासियत पहचानिए। शनि के, शनिचर के तीन चार गुण हैं। शनिचर का एक बहुत महान गुण है संत तत्व है, संत, साधु, संन्यासी, महात्मा, लेकिन बैरागी प्रवृत्ति, यानी कि सब कुछ छोड़ के चल दे, बैराग, बैराग उत्पन्न हो जाना, किसी भी चीज से कोई मोहब्बत प्रेम नहीं, सब कुछ छोड़ दे, ये भी शनिचर का एक गुण है। और हमारे ही देश में एक उदासीन अखाड़ा है जो बाबा चंद्र प्रभु ने बनाया था करीब करीब चार सौ साढ़े चार सौ साल पहले, और चंद्र प्रभु गुरु नानक जी के बेटे थे।
उदासीन अखाड़ा, वो शनि के इतने प्रभाव में थे। उदासीनता का मतलब, मतलब जो हो रहा है होने दो, मतलब कहीं पे फूल खिल रहा है तो वो फूल को खिलते हुए देख के ना तो खुश होंगे और ना दुखी होंगे और ना वो फूल को तोड़ेंगे। इस तरीके के भाव जो कि पूरी तरीके से एक अध्यात्मवादी हो जाता है। इस तरीके के हालात। यहां सिर्फ उदासी से मत जोड़िएगा, लेजी, जैसे शनि खाना नंबर एक में हो जाए कई बार और लेजी हो जाए तो व्यक्ति उठना बैठना ज्यादा घूमना फिरना या कोई भी काम जल्दबाजी में, वो अलग चीज है। उदासी अलग चीज है, उदासीन अलग चीज है। इस बात को भी समझ लीजिए, शब्दों में मामूली।